Academy and this is new video on this channel. आपका इस चैनल पर स्वागत है। मेरा नाम है amantrivedi और इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं word power made easy by Norman Lewis. ये जो किताब है आप सभी को आप सभी को मैंने ये बहुत बार रिकमेंड करी है। आप सभी से मैंने कहा है आप इस किताब से पढ़ सकते हैं। आप में से ज़्यादातर लोगों का सवाल ये होता था कि सर इस किताब को पढ़ना कैसे है, हम इसको पढ़ नहीं पा रहे और आप इसको कुछ इसका कुछ सॉल्यूशन दे दीजिए। इसके बारे में आप सभी का हमेशा सवाल रहता था। तो फाइनली I have decided कि I will make a summary of this particular book. तो ये जो वीडियो है ये word power made easy made by Norman Lewis की जो किताब है उसकी समरी है। यानी कि इस वीडियो सीरीज में, इस कंप्लीट वीडियो सीरीज में आपको word power made easy by Norman Lewis की पूरी समरी आपको मिलेगी। इस सेशन को प्रस्तुत करता हूं मैं amantrivedi. मेरे बारे में पढ़ने के लिए आप ये स्लाइड को देख सकते हैं। I have been educator at Unacademy since February 2017। मैंने ssc cgl 2016 clear किया है and I was auditor under ministry of defence. बाकी चीजें आप मेरे बारे में पढ़ सकते हैं। ये जो वीडियो सीरीज होगी इसमें हम जितने भी सेशन हैं, टोटल बयालीस सेशन हैं, हर सेशन पर एक वीडियो बनाएंगे और हर सेशन के जितने भी आपके चैप्टर्स हैं उन सभी को हम कवर करेंगे। लेकिन उन सभी को कवर करने से पहले मुझे आप सभी का सहयोग चाहिए होगा और वो आप सहयोग कैसे कर सकते हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बाद बेल आइकन को दबा दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने एक दो ज़्यादा नहीं एक दो दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादातर लोगों को पहुंच सकूं। और अगर आप लोगों का सहयोग मिलेगा, आप लोगों का समर्थन मिलेगा, आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा तो इस वीडियो सीरीज को हम जरूर पूरा करेंगे। तो देखिए सीरीज पूरी होगी लेकिन उसके लिए आपका सहयोग, आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है और वो आप करेंगे तो ही हम इस सीरीज को कंप्लीट कर पाएंगे। तो इस सेशन में हम आज का पहला सेशन है जिसमें हम बात करने वाले हैं पर्सनैलिटी टाइप्स के बारे में। को शुरू करते हैं जिसमें आज का जो पहला सेशन है जिसमें हम बात करने वाले हैं पर्सनैलिटी टाइप्स के बारे में। ये वीडियो आपका छोटा होने वाला है क्योंकि ये सेशन आपका छोटा था, यानी कि जो बुक में जो सेशन दिया है वही उन्होंने छोटा दिया हुआ है, इसलिए जो ये हमारा वीडियो होगा वो भी छोटा होगा क्योंकि जो वीडियो है वो पूरी तरीके से किताब पर बेस्ड है। लेकिन आपको एज it is किताब नहीं है, थोड़े बहुत आपको चेंजेस भी दिखेंगे और आपको अपनी तरफ से उसमें जो भी चीज़ें ऐड की जा सकती हैं मैं उनको भी आपको बता रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। पहला जो हमारा वर्ड इन्होंने दिया हुआ है वो है मी फर्स्ट, यानी कि ऐसा व्यक्ति जो अपने आप को पहले रखता हो। उसके लिए जो रूट वर्ड, देखिए अगर आप में से किसी को नहीं पता है तो पहले छोटी सी बात मैं आपको बता दूं। Word power made easy by Norman Lewis, ये norman lewis के द्वारा किताब है, बहुत फेमस किताब है, बहुत अच्छी किताब है। इस किताब में आपको वोकैबुलरी को एटिमोलॉजी के थ्रू पढ़ाया जाता है। एटिमोलॉजी का मतलब हो जाता है आपका, एटिमोलॉजी हम किसे कहते हैं, एटिमोलॉजी हम कहते हैं स्टडी ऑफ रूट वर्ड्स, यानी कि अंग्रेजी के जो शब्द होते हैं वो हमारे किससे मिलकर बने होते हैं, रूट वर्ड से मिलकर बने होते हैं। जैसे एटिमोलॉजी, ये शब्द हमारा बन रहा है एटिम प्लस लॉजी। लॉजी का मतलब हो जाता है स्टडी और एटिम मतलब हो जाता है रूट वर्ड्स ऑफ इंग्लिश। तो रूट वर्ड्स की स्टडी के आधार पर हम इसे पढ़ेंगे। तो आज का जो पहला सेशन है वो है पर्सनैलिटी टाइप्स के बारे में हम पढ़ेंगे और उसके लिए क्या रूट वर्ड होते हैं, कैसे क्या होता है, इनके बारे में डिस्कशन हम करते हैं। पहला शब्द हमारा है ईगो। ईगो का मतलब क्या हो जाता है, ईगो का अर्थ होता है आई, यानी कि सेल्फ या फिर मैं। ईगो का मतलब क्या है, मैं।
तो ईगो से जो आप, जो भी व्यक्ति मैं मैं करता है उससे रिलेटेड शब्द आपके ईगो को मिलेंगे, ईगो से मिलेंगे। पहला शब्द आपको मिलेगा ईगो, ठीक है। ईगो आप सभी ने सुना होगा, कहते हैं ना बहुत ईगो है उसमें, उससे बात मत करना। दूसरा मैंने आपको बताया ईगोटी, ईगोइस्ट, फिर बताया ईगोटिस्ट, फिर बताया ईगोमेनियाक, फिर बताया ईगोमेनियाकल और फिर बताया ईगोसेंट्रिक। इन शब्दों को हम ईगो से सारे शब्दों को याद रखेंगे। और देखो मेरा जो कोशिश है वो ये है कि आप जैसे ही ये सेशन खत्म हो आपको सारे शब्द याद हो जाने चाहिए। दैट इज द थिंग जो आपको इस सेशन के लिए, जो, जो आपके लिए बहुत जरूरी है इस सेशन में, कि आपको इस सेशन का फायदा तभी है जब आप इस सेशन को खत्म करें और सारे शब्द याद हो जाएं। क्या वर्ड है? Ego, egoist, egotist, egomaniac, egomaniacal और इगोसेंट्रिक। जानते हैं मीनिंग क्या क्या होगा। ईगो मतलब क्या बताया मैंने? मैं, सेल्फ, मैं अपनी बात कर रहा हूं। तो ईगो क्या है? नाउन मतलब हो जाता है one's concept of one self, यानी कि खुद को बारे में जो सोचता रहता है उसे कहेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ वन सेल्फ। यानी कि आपका जो एटीट्यूड है वो अपने ऊपर अपनी पूरी तरीके से डायरेक्टेड है, आप सिर्फ अपने बारे में सोचते हो, दूसरों के बारे में नहीं सोचते। जो कुछ है आप सिर्फ सोचते हो कि मैं, मैं, मैं ही, अब मैं ही हूं सब कुछ। तो ईगो मतलब हो गया जो सेल्फ इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा देता है, अपने आप को खुद को इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा देता है, your sense of your own value and importance, यानी कि अपनी वैल्यू और इंपॉर्टेंस के बारे में जो सेंस होता है उसे हम कहते हैं ईगो। सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे इसके? Self importance, self worth, pride और सेल्फ एस्टीम। ये शब्द आपका निगेटिव, आ, मतलब ऑरा रखता है, ज्यादातर इससे जो सेंस बनता है वो आपका निगेटिव बनता है, ठीक है। तो ईगो मतलब समझ में आ गया। और देखिए इसकी ही एक ऊपर सुपरलेटिव डिग्री आप ऐसे समझ लो वो हो जाती है कि आप अपने, आ, सुपर ईगो, ठीक है। तो the part of the mind that makes you aware of right and wrong and makes you feel guilty if you do wrong. तो सुपर ईगो क्या हो जाता है? सुपर ईगो थोड़ा अच्छा शब्द हो गया, ईगो से ही बना आपका सुपर ईगो। सुपर ईगो का मतलब हो गया आपकी कंसाइंस जो आपको बताती है कि आप कुछ गलत कर रहे हो या सही कर रहे हो, ठीक है। तो, अ, आप इसे ऐसे समझ सकते हो, the part of mind which tells you right और रॉन्ग, यानी कि आप सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो इसके बारे में आपको जानकारी देता है, उसे हम कहते हैं सुपर ईगो, ठीक है। सो, आपको सुपर ईगो समझ में आ गया, ईगो समझ में आ गया। ईगो थोड़ा सा निगेटिव वर्ड है, इसी से मिलता जुलता एक और शब्द बनता है ऑल्टर ईगो। तो अभी आप लोग आगे देखोगे तो ऑल्टर का मतलब हो जाता है अदर और ईगो मतलब आए खुद। तो ऑल्टर ईगो का मतलब होता है आपका, ऑल्टर ईगो मतलब हो जाता है अदर आए, यानी कि अदर सेल्फ। कहने का मतलब हो गया आपका बेस्ट फ्रेंड, आपका वो मित्र जो आपकी सभी बातों को अच्छे से समझता है और आपके जैसे ही सोचता है, जिसके विचार भी आपसे ही मिलते जुलते हैं, आपके जैसे थिंकिंग है, उसे कहते हैं हम ऑल्टर ईगो। तो ऑल्टर ईगो का मतलब हो जाता है अदर सेल्फ या अपने, अपने जैसे आपका जो बेस्ट फ्रेंड है तो वो उसे क्या कहोगे आप, ऑल्टर ईगो कहोगे। सुपर ईगो क्या हो गया, the part of mind which tells you right और रॉन्ग, कि आप सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो उसके बारे में। समझ में आ गया। तीन शब्द हमने सीखे ईगो से। एंटोनिम्स इसके जरूर याद कर लीजिएगा। हम्बलनेस जो कि बहुत ही विनम्र है, जिसमें लैक ऑफ प्राइड है, ह्यूमिलिटी है, मॉडेस्टी है।
For example he needed a boost to his ego, यानी कि उसको अपने ईगो को, winning the prize really boosted his ego, यानी कि आप उसने उसके ईगो को बढ़ाया, उसकी अपनी, अपनी वर्थ को बढ़ाया, उसको फील हुआ कि हाँ मैं अप-, मेरी कुछ वैल्यू है। ईगो से ही दूसरा शब्द आपको मिलता है इगोइस्ट और एक होता है इगोटिस्ट। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा। एक शब्द मिला आपको इगोइस्ट। इगोइस्ट का मतलब क्या हो गया? इगोइस्ट का मतलब हो गया a person who thinks that he और she is better than other people and who thinks and talks too much about himself और हरसेल्फ। यानी कि ईगो, इगोटिस्ट, इगोइस्ट क्या हो गया? बिलीव्स इन सेल्फ एडवांसमेंट, साथ ही साथ this is a self seeker, self admirer, जो अपने आप को ही सब कुछ समझता है और दूसरे को कुछ नहीं समझता, जो अपने आप को ही हमेशा समझता है कि who is better than himself. तो a person who thinks a person who thinks he और she is better than others, ठीक है, बाकियों से वो अलग है, बाकियों से वो बेहतर है, ऐसा वो विचार रखता है, उसे हम कहते हैं इगोइस्ट। ठीक है, अब इसी से एंटोनिम बना सेल्फ हेटर और हम्बल पर्सन, जो विनम्र व्यक्ति है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा I am a bit of an egoist, so I like to have control over and everything, यानी कि मैं थोड़ा सा इगोइस्ट किस्म का व्यक्ति हूँ, मैं ऐसा मानता हूँ कि मैं ही सब कुछ बे-, बेहतर हूँ और मुझे अपने आप को जो अपना बे-, अप-, अपने आप को सुपीरियर समझता है हमेशा, उसे कहेंगे इगोइस्ट। अब देखो इससे मिलता जुलता दूसरा शब्द आपको मिलता है इगोटिस्ट। ठीक है, इसी से मिलता जुलता दूसरा शब्द आपको मिलता है इगोटिस्ट। बात करते हैं उन, उसमें क्या डिफरेंस है इगोइस्ट और इगोटिस्ट में। इगोटिस्ट क्या है आपका, देखो दोनों में कोई खास फर्क नहीं है, दोनों ही अपने आप को बहुत ही सुपीरियर मानते हैं, दोनों ही अपने आप को बहुत ये मानते हैं कि वही बेहतर हैं, वही सब कुछ हैं। ठीक है, तो ये भी हो गया। इगोटिस्ट के लिए भी देखो दिया जाता है द हाइट ऑफ कंसीट, इसी किताब में आपको लिखते थे हाइट ऑफ कंसीट, यानी कि जो बहुत ही ज़्यादा घमंडी है और जो ऐसा मानता है कि वही सुपीरियर है, वही बेस्ट है, वही सब कुछ अच्छा है। लेकिन फर्क है इगोइस्ट और इगोटिस्ट में सिर्फ टी का। तो आप इस टी को ऐसे याद रख लो, टी का मतलब हो गया टॉक, यानी कि बात करना। तो इगोइस्ट अपने आप को बेहतर समझता है, लेकिन he doesn't talk that much, ये उतना बोलता नहीं है। लेकिन इगोटिस्ट क्या है, ही टॉक्स अबाउट अकम्प्लिश, मतलब हमेशा बोस्टिंग करता रहता है, ब्रैगार्ट करता रहता है, लंबी लंबी फेंकता रहता है, मैंने ये अचीव कर लिया, मैंने वो अचीव कर लिया, और अपने आप को सुपीरियर दिखाने की कोशिश करता रहता है, उसे हम कहते हैं इगोटिस्ट। ठीक है, तो इसका सिनोनिम हो गया बोस्टर या ब्रैगार्ट या ब्रैगेडेशियो, इनका मतलब हो जाता है जो बहुत ज्यादा लंबी लंबी फेंकता है, जो बहुत ही लंब-, मतलब झूठ बोलता है, आप ऐसे समझ लीजिए, और अपने आप को बहुत ही ज्यादा, अ, सुपीरियर दिखाने की कोशिश करता है। इसके लिए आप लिख लीजिए ब्रैगोडेशियो, ब्रैगाडोशियो।
ठीक है, तो ये भी नाउन है, इसका मतलब ये हो गया जो अपने आप में बहुत ही ज्यादा प्राउडी और घमंडी किस्म का व्यक्ति है। एंटोनिम हो जाता है अल्ट्रुइस्ट या फिलैंथ्रोपिस्ट, यानी जो, जो दूसरों से प्रेम करे, अपने आप को उतना सुपीरियर ना समझे। एग्जाम्पल हो गया he is an introverted egotist, यानी कि इंट्रोवर्टेड इगोटिस्ट है, वो बोलता कम है लेकिन अपने आप को बहुत ज्यादा सुपीरियर समझ रहा है। अगला वर्ड हमारा ईगो से ही मिला, वो हो गया इगोसेंट्रिक। तो सेंट्रिक से हम आप समझ सकते हो, सेंट्रिक मतलब हो गया जो सेंटर, अपने आप एक तरीके से सेंटर से। इगोसेंट्रिक मतलब हो गया जो अपने बारे में ही विचार करता रहता है, who thinks about himself only, जो दूसरों के बारे में नहीं सोचता और अपने बारे में ही कंसर्न रहता है, अपने बारे में ही ज़्यादा विचार करता रहता है, तो उसे हम कहते हैं इगोसेंट्रिक। एक तरीके से समझ लीजिए सेल्फिश आप जिसे लिख सकते हो, सेल्फ ऑब्जर्व, सेल्फ ऑब्सेस्ड या फिर सेल्फिश, बहुत ही ज़्यादा स्वार्थी किस्म का व्यक्ति जो दूसरों के बारे में बिल्कुल सोचता नहीं है। एंटोनिम इसका हो जाएगा आपका अल्ट्रुइस्टिक और अनसेल्फिश। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो, what an egocentric her new roommate is, कितनी ज़्यादा इगोसेंट्रिक रूममेट है उसकी, यानी कि सिर्फ अपने बारे में सोचती है। इस सेशन की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप लोग Telegram चैनल मेरा ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram पे सर्च कीजिएगा एट amantrivedi, जहां से आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में मैं लिंक पिन कर दूंगा, वहां पर मैं इसकी पीडीएफ आपको पोस्ट कर दूंगा। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, अगली पीडीएफ, अगला जो वर्ड है वो है इगोमेनियाकल। इगोमेनियाकल क्या होता है? ईगो से ही बना है इगोमेनियाकल। इगोमेनियाकल मतलब हो गया, मेनिया मतलब हो जाता है पागलपन, मेनिया मतलब हो गया एक तरीके से ऑब्सेशन, ठीक है, और ईगो मतलब सेल्फ, यानी कि अपने बारे में ऑब्सेशन हो गया है, morbidly obsessively wrapped up in oneself, यानी कि जो वही शब्द है, मीनिंग ऑलमोस्ट वही रहेंगे आपके इन सभी के। मतलब हो गया जो ऐसा समझता है कि वही सब कुछ है, अपने बारे में ही कंसर्न्ड है, दूसरों के बारे में कोई चिंता नहीं, सेल्फ ओरिएंटेड, सेल्फ ऑब्सेस्ड है, उसी को कहेंगे इगोमेनियाकल। तो सिनोनिम्स आपके हो जाएंगे self obsessed, self oriented. Antonyms हो जाएगा डिसइंटरेस्टेड और मैग्नानिमस, यानी कि जो उदार है, लिबरल है, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो, mirrors were hung in every room so that egomaniac could primp and admire himself, यानी कि जो व्यक्ति जो इसको इगोमेनियाक इन्होंने कहा है, जो अपने आप को ही बहुत ज़्यादा बेहतर समझता है, जो अपने आप में ही घमंड करता है, उसके लिए कह रहा है कि हमने मिरर लगा दिए थे कि जिससे कि वो अपने आप को देख सके और उसे अपने आप को एडमायर कर सके, ठीक है। तो ये तो था हमारा पहला रूट वर्ड जो कि है ईगो। सेशन टू में हम इससे रिलेटेड और शब्दों को करेंगे, उसके लिए आप स्टे ट्यून्ड रहिएगा। अगला वीडियो आपको मिलेगा इसी चैनल पर कल। दूसरा वर्ड हमारा है वर्टो। वर्टो का मतलब हो जाता है टू टर्न, यानी मुड़ना। इससे शब्द बना इंट्रोवर्ट, दूसरा वर्ड बना एक्सट्रोवर्ट और एक वर्ड बना एम्बीवर्ट। और शब्दों को हम इनसे रिलेटेड देखेंगे, फिलहाल हम इन्हें देख लेते हैं। देखिए, इंट्रोवर्ट का मतलब हो जाता है शाय पर्सन, एक ऐसा व्यक्ति जो थोड़ा सा शाय है और अपनी बातों को कहने में हिचकता है, अपनी बातों को दूसरों से कह नहीं पाता। A quiet person who is more interested in their own thoughts and feelings than in spending time with others. तो ये शाय किस्म का व्यक्ति है जो अपने आप से में समय बिताने को बहुत बेहतर समझता है, ज़्यादा दूसरों से बात नहीं करता, उसे कहते हैं इंट्रोवर्ट। सिनोनिम्स के तौर पे इसे आप देख सकते हो लोनर या फिर नार्सिसिस्ट लिख सकते हो, जो अकेले समय बिताना पसंद करता है। एंट्रो एंटोनिम इसका होता है एक्सट्रोवर्ट, जो कि सोशलाइज करना पसंद करता है, ग्रिगेरियस कह सकते हैं, जिसे सोशल होना पसंद है, जो लोगों से मिलना पसंद है, वो इसका एंटोनिम हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो I am an introvert rarely go to the parties मैं इंट्रोवर्ट हूं, मैं सामाजिक नहीं हूं और पार्टीज में नहीं जाता। ठीक है, तो वर्टो मतलब हुआ टर्न, इंट्रो मतलब इंट्रो, इनसाइड, तो अपने इनसाइड ही टर्न है, अपने अंदर ही टर्न है, उसे कहेंगे इंट्रोवर्ट। दूसरा हो गया एक्सट्रोवर्ट, एक्स्ट्रो मतलब हो गया एक्सटर्नल, वर्ट मतलब टर्न, तो एक्सटर्नली टर्न है, यानी कि कैसा है वो, सोशलेबल व्यक्ति है, सामाजिक व्यक्ति है। सिनोनिम्स के तौर पे आप देख सकते हो एग्जीबिशनिस्ट, शो ऑफ करना, उसे कहेंगे आपका एक्सट्रोवर्ट। एंटोनिम क्या हो जाएगा, इंट्रोवर्ट, एंटोनिम इसका हो जाएगा आपका इंट्रोवर्ट। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो Corey is an extrovert who parties with his friends every weekend. Corey एक एक्सट्रोवर्ट व्यक्ति है, एक सोशलेबल व्यक्ति है जो पार्टी करता है अपने फ्रेंड्स के साथ में हर वीकेंड पर। ठीक है, तो एक्सट्रोवर्ट समझ में आ गया जो सामाजिक है। अगला शब्द हमारा है एम्बीवर्ट। एम्बी मतलब हो जाता है बोथ, एम्बी मतलब हो गया बोथ यानी टू, वर्ट मतलब <clears throat> टर्न, यानी कि दोनों साइड पे टर्न है, तो वो जो इंट्रोवर्ट भी है और एक्सट्रोवर्ट भी है। A person who has a balance of extrovert and introvert features with their personality, यानी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं, मैं आपको सोशल मीडिया पे तो बहुत ही एक्सट्रोवर्ट दिखूंगा, लेकिन आपको जब आप मुझे मुझसे पर्सनली मिलोगे then I am an introvert. तो एम्बीवर्ट मतलब हो गया जो एक्सट्रोवर्ट भी है, बैलेंस करता है, एक्सट्रोवर्ट भी है, मिलता भी है और नहीं भी मिलता है, तो जहां जरूरत जैसी होती है उसे कहते हैं एम्बीवर्ट। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे John is an ambivert that likes to go to parties but also enjoys having alone time, यानी कि पार्टी में जाना भी पसंद है लेकिन अकेले रहना भी पसंद है, तो उसे कहोगे आप एम्बीवर्ट। ठीक है, अगला वर्ड आपका होता है मिस से। तो मिस, आ, मिस, मिसीन का मतलब हो जाता है, इसका जो रूट वर्ड इस्तेमाल होता है वो होता है मिस ही इस्तेमाल होता है। ठीक है, और मिस का मतलब हो जाता है एक तरीके से टू हेट। पहला वर्ड बना मिसोगाइनिस्ट, मिसेंथ्रोप और मिसोगैमिस्ट। तीन शब्द हमने देखे, इनके मीनिंग देखते हैं। देखो एंथ्रोप का मतलब होता है, एक होता है एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी का मतलब होता है study of human behaviour. Anthropology कैसे ह्यूमन, आपका एंथ्रोपोलॉजी कि कैसे ह्यूमन इवोल्यूशन हुआ, कैसे ह्यूमन इवोल्यूट हुआ, कैसे बना, इन सभी के बारे में जानकारी को कहते हैं एंथ्रोपोलॉजी। मिस मतलब हो गया हेट, एंथ्रोप मतलब हो गया मैनकाइंड। तो मिस यानी कि हेट कर रहा है लोगों को, जिसे लोग नहीं पसंद, जिसे व्यक्ति नहीं पसंद, तो उसे कहेंगे मिस एंथ्रोप। सिनोनिम हो जाएगा सिनिक और डाउटर, एंटोनिम हो जाएगा बिलीवर और ह्यूमैनिटेरियन। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो the old man was a misanthrope who surrounded his entire yard with barbed wire to keep his neighbours at bay.
एट बे मतलब दूर रखना। तो ओल्ड मैन कैसा था, उसे लोग नहीं पसंद थे, इसलिए उसने अपने यार्ड को पूरी तरीके से बार्ब्ड वायर मतलब होता है नुकीले तारों से, नुकीले तारों से कवर कर दिया, जिससे कि अपने जो नेबर्स हैं उन्हें वो दूर रख सके। तो उसे कहेंगे मिस एंथ्रोप। तो याद कैसे रखेंगे, मिस मतलब हेट, एंथ्रोप मतलब मैनकाइंड, तो मिस एंथ्रोप मतलब हो गया हेटर ऑफ मैनकाइंड। अगला वर्ड आया मिसोगाइनिस्ट। तो यहाँ पर वर्ड है गाइनी, गाइनी मतलब हो गया फीमेल और मिसो मतलब हो गया हेट। तो the one who hates women, जिसे महिलाएं से हेट है, घृणा है, उसे कहेंगे मिसोगाइनिस्ट। सिनोनिम हो जाएगा एंटी फेमिनिस्ट या मेल चाउविनिस्टिक। एंटोनिम्स हो जाएगा फिलोगिनिस्ट, यानी कि फिल मतलब होता है लव, यानी कि lover of women. So the boy's misogyny, sorry misogynist होता है, मिसोगाइनी नहीं होता, मैंने आ, गलत बोला, मिसोजिनिस्ट होता है। The boy's misogyny hailed from the abuse he suffered from his mother. जो बॉयज मिसोजिनी है हेल्ड फ्रॉम द अब्यूज, यानी कि जो बॉयज की, जो उस लड़के की मिसोजिनी है, जो उस लड़के की जो घृणा है फॉर द वुमेन, वो आती है कहाँ से, that comes from her mother, जिसने उसको अब्यूज किया है, जिसने उसको बचपन में मारा पीटा है। ठीक है, सो मिसोजिनी मतलब बोलते हैं, मिसोजिनी मतलब हुआ हेट ऑफ वुमेन। अगला वर्ड होता है गैमिस्ट। तो ये वर्ड बनता है आपका गैमस से। गैमस का मतलब होता है आपका मैरिज, तो और मिस मतलब हो गया हेट। तो मीनिंग हो गया वन हु हेट्स मैरिज, जिसे शादी से नफरत है, जिसे शादी वगैरह से नफरत है, उसे कहते हैं मिसोगैमिस्ट। और एग्जाम्पल के तौर पे आप याद रख सकते हो, John decided not to get married, he is a misogamist, यानी कि जॉन ने शादी ना करने का निर्णय लिया है क्योंकि वो एक मिसोगैमिस्ट है, उसे शादी नहीं पसंद है। अगला वर्ड आपको इसमें एक और दो कुछ दिए हैं इसी सेशन में आपके है, जैसे ऑल्ट्रिस्ट। ऑल्ट्रिस्ट का मतलब हो जाता है ऑल्टर। ये वर्ड आया आपका ऑल्टर से, और ऑल्टर रूट वर्ड है, ऑल्टर का मतलब हो जाता है अदर। तो ऑल्टरिस्ट का मतलब हो गया the one who thinks about others, devoted to the welfare of others, जो दूसरों के बारे में सोचता है, जो दूसरों के बारे में विचार करता है, उसे कहते हैं ऑल्टरिस्ट। सिनोनिम हो जाएगा बेनिफैक्टर, जो दूसरों के बारे का भला करे, कॉन्ट्रीब्यूटर मतलब जो कॉन्ट्रीब्यूट करे, तो ऑल्टरिस्ट उसे कहेंगे। इसी से आप लिख सकते हो फिलेंथ्रोपिस्ट भी लिख सकते हो। फिलेंथ्रोपिस्ट भी क्या करता है, जो लोगों की मदद करता है, उसे कहते हैं फिलेंथ्रोपिस्ट। फिल मतलब हुआ लव, एंथ्रोप मतलब हो गया मैनकाइंड, तो लवर ऑफ मैनकाइंड। एंटोनिम इसका हो जाएगा चैलेंजर या कॉम्पिटिटर। और एग्जाम्पल के तौर पे he was an altruist and he loved others better than himself, यानी कि वो एक ऑल्ट्रिस्ट था जिसे लोग, बाकी के लोग पसंद थे अपने आप से, ठीक है, तो उसे कहते हैं ऑल्ट्रिस्ट। अगला शब्द हमारा होता है एस्केटिक। एस्केटिक किसे कहते हैं? एस्केटिक का मतलब हो जाता है ऑस्टियर और सेल्फ डिनाइंग। तो एस्केटिक नेचर, ये देखिए आपका सब बहुत पूछा जाता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में एस्केटिक, अभी सीपीओ के पेपर में भी पूछा गया था एस्केटिक। तो एस्केटिक होता है a person who lives in a simple and strict way without physical pleasure, specially for religious reason. तो एस्केटिक आप ऐसे समझ सकते हो जो साधु संतों वाली जीवन, जीवन व्यतीत करता है और अपने आप को फिजिकल जितने भी सुख हैं, जितने भी सांसारिक सुख हैं, जितने भी आपके भौतिक सुख हैं, उनसे दूर रखता है और बिल्कुल ही सिंपल और स्ट्रिक्ट जीवन व्यतीत करता है, उसे हम कहते हैं आपका एस्केटिक। तो अ पर्सन who lives, इसको आप लिख सकते हैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, आपके टाइप कर देता हूँ, आप यहाँ पर इसको लिख सकते हैं, जस्ट अ सेकेंड, हाँ इसको आप, इसको लिखता हूँ, this is a person who lives in a simple, who lives in a simple and strict way without physical pleasures, especially for religious reasons. यानी कि धार्मिक कारणों की वजह से जो बिल्कुल ही अपने आप को बाकी चीज़ों से कटा हुआ रखता है और बिल्कुल भी किसी चीज़ से मतलब नहीं रखता और सिर्फ अपने धर्म से मतलब है, और उसे कहते हैं हम आपका एस्केटिक। ठीक है, तो समझ में आ गया एस्केटिक इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको लिख के बता दिया है। एस्केटिक मतलब याद रखेंगे, एस्केटिक मतलब हो गया जिसको सांसारिक सुखों से कोई लेना देना नहीं है। सिनोनिम हो गया ऑस्टियर और डिसिप्लिन, एंटोनिम हो गया लग्जरियस एंड एक्स्ट्रावेगेंट। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हो Buddhism requires ascetic behaviour. Buddhism के लिए आपको एस्केटिक बिहेवियर रखना होता है जिसको सांसारिक भौतिक सुखों से ज़्यादा मतलब नहीं है, including fasting by its monks but not not from others followers. ठीक है, तो ये आपका आज का सेशन था जो कि हमने सेशन वन को पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया है। तो ये आज का पहला सेशन था। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो कमेंट सेक्शन में अटेंडेड जरूर लिखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने एक दो मित्रों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि मुझे इस सेशन के लिए संपूर्ण पूर्ण सहयोग मिल सके आप लोगों का, क्योंकि आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है। अगर आप सपोर्ट करेंगे तो हम आगे भी इस सेशन को कंटिन्यू कर पाएंगे। आप में से जो लोग डेली असाइनमेंट प्रैक्टिस करना चाहते हो वो amantrivedi dot com website मेरी है, जहाँ से आप daily website daily assignment practice कर सकते हैं। Telegram चैनल पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, वो आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं अनअकैडमी का तो ये रेफरल कोड नोट कर लीजिए A M A N T, जहां से आपको प्लस सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, जिससे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। Eight two double nine double one seven zero four two ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जहां पे आप मैसेज करके आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो इस सेशन को यहीं तक रखते हैं। आशा करता हूं जितना पढ़ाया सभी को समझ में आया होगा। क्विक रिवीजन एक बार कर लेते हैं। एस्केटिक हो गया साधु संतों वाली जिंदगी जीवन, एल्ट्रिस्ट हो गया जो दूसरों का भला चाहे, मिसोगैमिस्ट हो गया जो शादी से हेट करे, मिसोजिनी हो गया जो महिलाओं से हेट करे, मिसएंथ्रोप हो गया लोगों से ही हेट कर रहा है, एम्बीवर्ट जो इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट दोनों हैं, एक्सट्रोवर्ट हो गया सोशलेबल, इंट्रोवर्ट हो गया जो सोशलेबल नहीं है। इसके अलावा ईगोमेनियाक जो अपने आप को लेकर पागल है, ईगोसेंट्रिक जो अपने आप को ही इंपॉर्टेंस देता है, ईगोटिस्ट हो गया the one who talks about himself a lot, egoist हो गया जो अपने बारे में ही सोचता है, और ईगो हो गया जो अपने अपने आप the part of ego मतलब हो गया जो one's concept of one self, pride जो घमंड उसको कहेंगे ईगो। ठीक है, तो चलिए यहीं तक रखते हैं। आशा करता हूँ जितना पढ़ाया सभी को समझ में आया हो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। Thank you so much, bye bye, take care, have a good.